नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का अपने YouTube channel AD smart classes में। देखो बेटा, कल हम लोग कहाँ तक पढ़ लिए थे, अगर ध्यान हो आप लोगों को, कल हम लोगों ने देखा था, कल हम लोगों ने हाँ प्रत्यय देख लिए थे, और क्या देखा था? कल प्रत्यय पढ़े थे और वाक्य भेद पढ़े थे, है ना? सेंटेंस के क्या क्या टाइप्स हैं, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने देख ली थी, है ना? वाक्य भेद में हम लोगों ने जो अर्थ के आधार पर और रचना के आधार पर दोनों प्रकार के देखे थे, ठीक? आज हम लोग, देखो अब लगभग अगर देखा जाए व्याकरण पोर्शन में तो आप लोगों का 80 परसेंट से ज़्यादा कोर्स कवर हो गया है। हम लोगों की लगभग 16-17 क्लासेस में इतना मटेरियल आपका कवर हो गया है। अब इसके बाद हम लोग ये सोच रहे हैं कि जो आपका कुछ टॉपिक बचे हैं, जैसे आपका अलंकार हो गया, ठीक, रस और छंद हो गए, तो पहले अलंकार देख लेते हैं। अलंकार हो गया, रस छंद बचे, रस छंद करवा देंगे। इसके बाद आपका जैसे विराम चिन्हों का प्रयोग कहाँ, कैसे, कब किया जाता है, उससे भी क्वेश्चन आ जाते हैं। वाक्य शुद्धि में वो बहुत प्रयोग किए होते हैं, है ना, तो हम लोग उनको देख लेंगे, ठीक। आज देखो हम लोग आज अपन लोग चलते हैं अलंकार में, ठीक। तो देखो अलंकार बेटा क्या है, अलंकार आप लोगों ने हाई स्कूल इंटर में भी पढ़े होंगे। अलंकार शुरू से, अलंकार किस लिए प्रयुक्त किए जाते हैं? जब भी साहित्य में क्या होता है, अलंकार हमारे काव्य की शोभा को बढ़ाते हैं। क्या करते हैं? हाँ, काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्वों को अलंकार कहते हैं ना। तो इसके लिए परिभाषा आपकी बताई गई, संस्कृत में बहुत अच्छी परिभाषा बताई गई। देखो अगर हिंदी पढ़ रहे हैं तो मेरा मानना है कि हिंदी की उत्पत्ति जहां से हुई, समझ रहे हो ना हमारी बात, हिंदी की उत्पत्ति जहां से हुई, अगर हम उसके थ्रू ना पढ़ें तो फिर वो मजा नहीं आती, है ना भाई। संस्कृत से हिंदी का जन्म हुआ, हुआ कि नहीं? संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, अवहट्ट, स्टार्टिंग में हमने बताया था। तो ऐसे करके हमारी प्राचीन हिंदी आई, मध्य हिंदी आई, आधुनिक हिंदी आई, है ना। तो कहने का मतलब हिंदी का जो जन्म हुआ तो वो किस भाषा से हुआ? संस्कृत से हुआ। मतलब जो इसके पुराने तत्व हैं, जो भी चीजें हैं वो उसमें रही होंगी, उसी से ली गई होंगी, उसी से ग्रहण की गई होंगी। तो कहने का मतलब ये है कि अलंकार की परिभाषा बताई गई, जो अलंकृत करें, ठीक।
अलम करोति इति अलंकारा। मतलब क्या हुआ कि जो अलंकृत करें, जैसे आपने देखा होगा, कोई व्यक्ति है, अगर उसने अच्छे से सूट बूट पहन लिया वॉच बढ़िया पहन ली, है ना, कलर वलर डाई वाई लगा ली तो अब क्या हुआ, उसने अपने आप को अलंकृत कर लिया, अलंकृत कर लिया। मान लो कोई महिला है, उसने बढ़िया हार वार पहन लिए, है ना, और इसके बाद और सारी चीजें ड्रेसअप सब कर लिया, तो वो क्या रहेगा, वैसे जो जो उसके अंग हैं, अंगों में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा, जैसी नाक है वैसी नाक रहेगी, है ना, जैसा हमारा चेहरा है वैसे ही रहेगा। बस ये है कि भैया हम गए और फेशियल वगैरह दुनियादारी करा दी तो थोड़ा ग्लो आ गया, आ गया ना। तो कहने का मतलब वही चीज है कि जब उन चीजों का प्रयोग कर दिया जाता है अलंकारों का, तो काव्य की शोभा बढ़ जाती है। तरन तनुजा तट तमाल तरुवर बहु छाए, देखो कितना बढ़िया लगा, है ना, और कनक कनकते सौगुनी, है ना। तो ऐसे कहने का मतलब है कि वैसे आम बोलचाल की भाषा में तो कुछ भी बोलें, लेकिन जब हम वही काव्य काव्यगत दृष्टि से देखते हैं तो होता क्या है कि अलंकारों का प्रयोग बहुत ही मतलब उपयोग फुल हो जाता है ना, यूजफुल हो जाता है। कैसे? क्योंकि बिना अलंकारों के काव्य की शोभा नहीं बढ़ पाती। रस भी होना चाहिए उसमें, पता चला कोई रस ही नहीं है, नीरस चीजें हैं तो नीरस कौन पढ़ना चाहेगा। कोई आप मूवी देखते हो, अगर उसमें कोई कहानी नहीं है, हीरो है वो भागता चला जा रहा है, भाग भाग के खा पी रहा है, बस फिर सो जाता है, तो भैया एक दिन देखोगे दूसरे दिन कह दोगे हटाओ, है ना। दूसरी कोई मूवी जो तुम्हें अच्छी लगी, जिसमें कोई स्टोरी है, जिसमें कोई रस है, है ना, बढ़िया अच्छा अच्छे गाने हैं, तो वो तुम लोग देखना पसंद करते हो, तो वही चीज है, ठीक। अच्छा देखो, अलंकार की परिभाषा आचार्य दंडी ने क्या दी? आचार्य दंडी के अनुसार इन्होंने कहा, काव्य शोभा करान धर्मान अलंकारान इति प्रचक्षते। सिंपल सा इन्होंने भी वही बताया, काव्य शोभा करान धर्मान अलंकारान इति प्रचक्षते, मतलब काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्वों को, ऐसे धर्मादि तत्वों को क्या बोला जाता है, अलंकार कहते हैं, है ना। आ, जैसे आप लोगों ने एक ग्रंथ सुना होगा काव्य प्रकाश, ठीक, आचार्य मम्मट का है ये। हिंदी वालों को नए नए नाम लग रहे होंगे, है ना, कि ये मम्मट कौन है। बेटा मम्मट, जय्यट, रुद्रट, कैयट, ये सब आचार्य रहे हैं संस्कृत में, समझ रहे हो। मतलब इनके टिंकू मिंकू चिंकू वाले नाम नहीं रहते थे, जैसे इनका काम वैसा नाम, ऐसा रहता था। आचार्य मम्मट ने क्या बोला, उपकुर्वन्ति तम संतम ये अंगद्वारेण जातुचित हारादिवत अलंकार। देखो कितनी बढ़िया डिफिनेशन दे दी आचार्य मम्मट ने। क्या बोला, आ, क्या बताया इन्होंने? उपकुर्वन्ति तम संतम ए अंगद्वारेण जातुचित हारादिवत अलंकारा ते अनुप्रास उपमादया। इन्होंने सिंपल सा ये बता दिया कि जो रस है ना, रस क्या करते हैं, रस उपकुर्वन्ति तम संतम ये अंगद द्वारेण जातुचित, मतलब जैसे किसी जो काव्य का अंग होता है ना, अंगों में ये क्या करते हैं कि जैसे कोई अंग है शरीर का, वो तो रस वगैरह हो गए, ठीक। अब ये कैसे होते हैं तो बताया ये हारादिवत होते हैं, हार आदि के जैसे। जैसे अभी हमने स्टार्टिंग में बताया कि हार आदि मतलब जैसे कोई हार पहन ले, है ना, माला पहन ले और बहुत सारी चीजें बिल्कुल पहन ले, पहन ओढ़ के बैठ जाए तो वो ज्यादा बेटर लगेगा ना। बाकी उसके अंग तो वही हैं, अंग प्रत्यंग तो वही हैं। तो वही इन्होंने बताया कि जो अनुप्रास उपमा आदि हैं ये कैसे हैं, हारादिवत हैं। मतलब जो हम अलंकार, यही बताया गया, जो गहने वगैरह अलंकार पहने आभूषण है ना, तो काव्य की, काव्य की शोभा बढ़ाने वाले जो भी हैं वो हमारे क्या कहलाते हैं, अलंकार कहलाते हैं। इतना बात तो क्लियर हो गई ना। अब देखो ये दो प्रकार के होते हैं अलंकार। कितने प्रकार के होते हैं? वैसे होते तो तीन प्रकार के हैं, शब्दालंकार, अर्थालंकार और उभयालंकार। उभयालंकार में क्या होता है, जहां उपमा, जहां सॉरी जहां शब्दा और अर्था दोनों का हो वहां पर उभयालंकार हो जाता है। लेकिन आपके सिलेबस में दो पढ़ने लायक हैं जिनसे क्वेश्चन आएंगे, शब्दालंकार और अर्थालंकार। ठीक, शब्दालंकार देखो, जो शब्द की शोभा बढ़ाएं, जो शब्दों की शोभा बढ़ाएं, मतलब जो शब्दों से ग्रहण किए जाएं, जिनमें सिर्फ शब्द का रोल हो, है ना, उनमें अर्थ की प्रधानता, अर्थ अर्थ हम नहीं देखेंगे उसका, है ना। हाँ, तो वहां पर शब्दों को देखा जाएगा, कौन सा शब्द है ना। जैसे कि आ, आपका ये हो गया कनक कनक ते सौगुनी, तो अब यहां पर कनक कनक हमने शब्द देख लिया, अगर यहां पर हमने उसके अर्थ की चर्चा तो नहीं करी, अर्थ की चर्चा तो बाद में करेंगे, लेकिन अब उसी का नाम आ, कनक भी आ गया, उसी को सोना बोला गया, उसी को धतूरा बोला गया, तो अर्थ एक अलग हुआ, लेकिन उसी के लिए हमने शब्द क्या प्रयोग किया, कनक हो गया। तो यहां पर बेटा कौन कौन से आ जाते हैं आपका, श्लेष हो गया, पहले तो यमक हो गया, अनुप्रास हो गया, अनुप्रास, यमक, श्लेष और वक्रोक्ति। वक्रोक्ति देखो एक नया तुम लोगों को शब्द तुम लोगों को मिल रहा होगा। वैसे वक्रोक्ति सबसे पुराना अलंकार है, लेकिन वक्रोक्ति में होता क्या है, जैसे वक्रोक्ति का संधि विच्छेद करो बेटा, संधि विच्छेद पढ़े हैं ना तुम लोगों ने, वक्रोक्ति का संधि विच्छेद करके बताओ। वक्रधन उक्ति है ना, यहां पर कौन सी संधि हुई है, वक्रधन उक्ति। यहां पर ह्रस्व आ है, आ के बाद उ आ गया तो बताया आ के बाद उ आ जाए तो ओ हो जाएगा। बताओ कौन सी संधि है? ओ हमारा कैसा है, ओ की क्या संज्ञा होती है, गुण संज्ञा। तो भैया यहां पर गुण संधि हुई है। कौन सी संधि हुई है? गुण संधि हुई है। तो यहां पर हम लोग ये देख लेंगे कि वक्र उक्ति मतलब वक्र, ऐसी उक्ति जिसमें क्या हो, वक्र हो जो, है ना, घुमा फिरा के वही सेम दिया गया उसका अर्थ दूसरा निकल आए, है ना, समझने वाला उसका कोई दूसरा अर्थ समझ जाए, है ना, तो वो हमारा क्या कहलाता है, वक्रोक्ति अलंकार कहलाता है। ठीक, बात समझ में आई? हम कहना कुछ चाहते हैं, तुम समझ कुछ गए, तो ये क्या हो गया, वक्रोक्ति हो जाएगा। ठीक, अभी इसके उदाहरण भी मिलेंगे। अच्छा, अब देखो यहां पर अर्थालंकार में क्या आ जाता है, उपमा हो गया, रूपक हो गया, उत्प्रेक्षा हो गए, ये सब हमारे किसमें आ जाते हैं, अर्थालंकार में आ जाएंगे। कौन कौन से? उपमा, रूपक और उत्प्रेक्षा, ये हमारे आ जाएंगे अर्थालंकार में। ठीक, तो हम लोग ऐसा करते हैं, पीडीएफ से पढ़ लेते हैं, है ना, जिसमें तुम्हें लोगों को सामने एग्जाम्पल्स भी दिख जाएंगे, उसकी परिभाषा भी दिख जाएगी। बाकी बताने को बताया जा सकता है कि भैया अनुप्रास में क्या होगा, एक ही वर्ण की जब आ, कई बार पुनरावृत्ति हो, वो क्या कहलाता है, अनुप्रास अलंकार कहलाता है। जैसे यहां पर देख लो, तरनी तनुजा, एक बच्चे ने हमें कमेंट किया था, बोला था सर राइटिंग बहुत गंदी है आपकी, है ना, तो अब या तो फिर हम राइटिंग सुधार लें। <laughs> खैर वो एक अलग का विषय था। बच्चे ने कमेंट किया कि सर राइटिंग आपकी बहुत गंदी है, तो हमें लगा कि राइटिंग सुधारनी चाहिए, लेकिन बताने के टाइम ये स्पीड होती है ना, तो थोड़ा ये लगता है यार टाइम ना जाए। देखो जैसे लिखा है तरनी तनु, तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाए, यहाँ पर ता वर्ण की हमने कई बार आवृत्ति करी, और ता वर्ण की जब हमने आवृत्ति करी तो बेटा यहाँ पर हमें सिंपल सा मिला कि यहाँ पर आपका अनुप्रास अलंकार होगा। ठीक, तो एक बार ऐसा करते हैं हम लोग, जैसे आप लोगों ने वो मॉडर्न उसमें सुने होंगे कुछ एग्जाम्पल्स नंदू के नाना ने नंदू की नानी को, है ना? तो यहाँ पर कौन सा अलंकार हो जाएगा? वैसे ही क्वेश्चन उसमें नहीं आएँगे, परेशान ना हो। लेकिन बात यह है कि हम उसको कैसे पहचाने? यमक में क्या होगा? शब्द का जितनी बार प्रयोग हुआ होगा उसका हर बार अर्थ अलग अलग होगा। श्लेष में क्या होगा? देखो श्लेष का मतलब होता है, यहीं से समझ लो पहले, पीडीएफ में बाद में चलते हैं। श्लेष का मतलब होता है श्लेष, चिपका हुआ। श्लेष मतलब क्या होता है बेटा? अब यहाँ पर कोई एक शब्द होगा, क्या होगा? कोई एक ही शब्द होगा और हर बार उसका अर्थ अलग अलग होगा, अर्थ अलग अलग होगा। जैसे देखो रहीमन पानी राखिए, अब यहाँ पानी शब्द वही आया है, अब पानी के शब्द के अर्थ अलग अलग हो गए। एक पानी तो जो ये देखो पीने जा रहा है, एक पानी ये हो गया, एक पानी का मतलब, हाँ एक पानी का तो ये मतलब जल हो गया, जिसको कल हमने क्या अर्थ बताया था इसका, एक, एक नारा बोला था ना, इसको आपा भी बोलते हैं, आपा, ठीक। तो ये हो गया। अब इसके बाद अच्छा, तुम लोगों ने आपा शब्द एक बार और सुना होगा, जब आप लोग वो वाला मंत्र सुने हो कभी, ओम देव शांति अंतरिक्ष गुम शांति, है ना, आपाह शांति, तो वहाँ आपाह बोला गया है। मंत्र तो सुना होगा कभी ना कभी, भले नहीं पढ़ते हो, आपाह आया है ना, तो आपाह का मतलब जल, समझ में आ गया? आपा का मतलब अभी तक ना पता होगा कि आपा क्या है, बोले इसे, अरे भले मंत्र है इसे बोल देते होंगे, है ना, नहीं, हर उसका एक अर्थ होता है, ठीक। अच्छा चलो यार, हम लोग चलते हैं अब अपने पीडीएफ में, ठीक। कोई समस्या किसी को बेटा समझ में ना आए तो पूछ लेना एक बार। चलो देखो, देखते हैं हम लोग अलंकार कहाँ गया, ये है, खुल जाओ अलंकार, देखो खुल जा सिम सिम, है ना, खुल जा अलंकार, ऐसे बोलता था, खुल जा सिम सिम, देखा है किसी ने वो सीरियल? हाँ, तो वही वाला सीन है यहाँ पर भी, खुल जा सिम सिम तो खुल जा अलंकार। देखो, अरे वाह, यहाँ पर लिखी हुई है परिभाषा आचार्य दंडी के अनुसार। देखो बताया था ना हमने, हिंदी भाई साहब बगैर संस्कृत के अधूरी है। जो बहुत बड़ा हिंदी का व्याख्याता हो, बहुत बड़ा हिंदी का मर्मज्ञ हो, उसके पास जाना, वो भी कह देगा कि भैया बिना संस्कृत के हिंदी अधूरी है, है ना। तो देखो यहाँ पर अलंकार का शाब्दिक अर्थ है आभूषण।
अलंकार का अब जो हम काव्य में प्रयोग करते हैं जिन आभूषणों को, वो आपके काव्य के आभूषण हो गए तो काव्य के अलंकार हो गए, है ना? सौंदर्य में चार चाँद लगाने के लिए सुंदर सुंदर जैसे नारी अपने रूप सौंदर्य में तो वही बताया गया कि जैसे कोई नारी है, वो अपने रूप सौंदर्य में पता चला टीका भी लगा रही है है ना? और भी हाँ इंदी बिंदी दुनियादारी जो भी है, वो सब लगाती है। तो वो क्या करती है अपने रूप में चार चाँद लगाने के लिए? चार चाँद का मतलब वो नहीं कि ऊपर वाले से तोड़ लाए मतलब अपने सौंदर्य को निखारने के लिए। वैसे ही काव्यगत अगर सौंदर्य को निखारना है, उसी प्रकार कविता रूपी कामिनी की शोभा को बढ़ाने के लिए अलंकारों का प्रयोग किया जाता है। आचार्य दंडी के अनुसार काव्य शोभाकरान, धर्मान अलंकारान प्रचक्षते, ठीक? तो इनको हम ये कहते हैं, काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्वों को ही अलंकार कह कहा जाता है। देखो बेटा, शब्दालंकार और अर्थालंकार दो प्रकार से इसके भेद बता दिए गए। बताए थे ना हमने अभी इसके जस्ट पहले, शब्दालंकार बताया, अर्थालंकार बताया। शब्दालंकार में हमने अनुप्रास बता दिया, यमक बता दिया, श्लेष बता दिया, वक्रोक्ति बता दिया। जो अर्थालंकार बचे, उपमा रूपक उत्प्रेक्षा बचेंगे, ठीक? देख लेते हैं, छह सात हैं, सात आठ, बस इन्हीं को पढ़ लो, आराम से इसी से आ जाएगा लगभग। देखो अच्छा इतनी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? हाँ यहाँ कंफ्यूज ना होना कि शब्दालंकार में कौन आता है, अर्थालंकार में कौन आता है। अर्थालंकार वाले तीन पता कर लो, उपमा रूपक उत्प्रेक्षा, ये कैसे हैं? अर्थालंकार। बाकी जो बचा वो बाकी हैं बहुत सारे, शब्दालंकार में बहुत हैं, अर्थालंकार में बहुत हैं। किसी किसी आचार्य ने सौ सौ अलंकार बताए हैं, किसी ने पैंसठ सत्तर अलंकार बताए हैं, समझ लो, किसी ने बयालीस बताए हैं। तो कहने का मतलब अलंकार बहुत हैं, लेकिन अभी तुम्हें पुलिस के लिए, तुम्हें आर ओ आर ओ के लिए कितना पढ़ना है? पता चला तुम सौ अलंकार पढ़ रहे हो, अलंकार एक आ गया उपमा से, बात खत्म, तो तुम्हें नंबर तो एक ही मिलेगा। ये तो कोई नहीं देखेगा कि तुमने सौ अलंकार पढ़ रखे हैं। अपउन्नति और संदेह अलंकार और भ्रांतिमान अलंकार, है ना? तो देखो, भ्रांतिमान का एक उदाहरण था बहुत अच्छा, किसुक समझकर झपटा भौरा सुक्की लाल तुंड पर तोते ने निष्ठौर चलाई जामुन का फल उसे समझकर, ठीक? जब आएँगे मजा आएगी भाई साहब, बिल्कुल जो है अच्छा लगेगा पढ़ने में। जो ये अलंकार होते हैं ना, अलंकार का मतलब यार गहने, जो हम लोग आभूषण, जब आभूषणों के बारे में पढ़ रहे हैं, है ना, तो मजा आएगी। देखो, अनुप्रास, यमक, श्लेष, वक्रोक्ति। यमक यमक के बारे में सभी लोगों को पता होगा, अनुप्रास के बारे में भी पता होगा। वर्णानाम आवृत्ति, जहाँ वर्णों की आवृत्ति हो, है ना, वहाँ पर क्या होता है हमारा। अब देखो, वर्णों की आवृत्ति ऐसा है, जरूरी नहीं है कि जैसे आपने कहीं ता ले लिया।
ना ले लिया तो ना हो सकता है, नी हो सकता है, ने हो सकता है, ये सब एक ही वर्ण में आएँगे। नानी ने, है ना? तरनी तनुजा तट तमाल तो ता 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 आ रहा है। ऐसे और भी हो सकता है, ती ती भी हो सकता है, ते भी हो सकता है। ज़रूरी नहीं है कि आपका एक में ता हो गया तो भाई साहब यही वाला ता होना चाहिए, ऐसा नहीं है, ठीक? वर्णों की आवृत्ति होती है मतलब वर्ण तो आपका व्यंजन है, व्यंजन और स्वर तो ये वर्णों का कहीं भी हो सकता है, ठीक? तो बेटा देखो, अनुप्रास का देख लेते हैं, अनुप्रास देखें, देखो अनुप्रास समझते हैं पहले। अनुप्रास अलंकार क्या होता है? अनुप्रास में जहाँ एक वर्ण की आवृत्ति एक निश्चित क्रम में होती है, कुल मिला के सिंपल सा फंडा समझो, जहाँ वर्णों की आवृत्ति हो, वो क्या कहलाते हैं? अनुप्रास। जैसे देखो, मुदित महीपति मंदिर आए, सेवक सचिव सुमंत बुलाए, है ना? तो अब यहाँ पर माँ, जो ये माँ वर्ण है तो देखो माँ में एक बार ऊ की मात्रा लगी है, एक बार माँ में आ की लगी है, फिर आ की लगी है। तो अब ये कह दो कि सर केवल इनका इनका ना, इसका भी आवृत्ति हुई है, माँ की तो आवृत्ति हुई है ना। तो ये हो गया आपका, बात समझ में आई? मतलब यहाँ पर आवृत्ति देखो माँ माँ माँ, ये आए कि नहीं आए? इसके बाद देखो ता ता, तो ता भी आया है ना। तो ऐसे करके यहाँ पर आपका देखो वही आपका एक लिखा भी है, तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाए, यहाँ तरनी कर लो, तरनी तनुजा तट तमाल, ठीक। तो ये हो जाएगा। सुरभित सुंदर सुखद सुमन द्वारा घर खिलते हैं। तो देखो सा की कितनी बढ़िया वर्णों का जो है आवृत्ति की गई है ना। क्या लिखा है? सुरभित सुंदर सुखद सुमन। अब देखो यहाँ पर बेटा केवल सुमन था, सुमन मतलब, सुमन मतलब वो कह रहा साइंस वाली मैम है? अच्छा, सुमन मतलब होता है पुष्प। सुमन मतलब क्या हुआ? पुष्प, ठीक। हंस हंस के पढ़ा करो, मजा आएगी। हँसते हँसते पढ़ो, ज्यादा सीरियस होके बिल्कुल भी ना पढ़ो, है ना। अच्छा एक चीज देखी होगी, जब क्लास को आप इंटरटेनमेंट के साथ पढ़ते हो हँसते हुए, है ना, तो क्या होता है कि आपको वो चीजें मजा आती रहती है, याद रहती है, है ना। यार ये सुमन, अब कभी भी सुमन का अर्थ पूछा जाएगा तो बता दोगे, क्या बता दोगे? पुष्प, फूल बोल सकते हो।
ठीक? हाँ। हिंदी इंग्लिश वाला फूल ना बोल देना। ठीक? तो देखो, पुष्प, अब पुष्प कैसा है? तो वो पुष्प देखो, सुरभित सुंदर सुखद, सुरभित, अच्छी सुगंध दे रहा है है ना? सुरभित सुरभित हो रहा है, सुगंधित है। सुंदर सुखद, और सुंदर भी है, क्योंकि पुष्प की जब आप कोई अच्छा पुष्प सूंघते हो तो सुखद अनुभूति होती है है ना? और सुखद और सुंदर भी। तो ऐसे पुष्प के द्वारा घर क्या है? खिलते हैं, ठीक? देखो बेटा, यहाँ पर एक चीज़ टिप्पणी देख लो। यदि किसी पंक्ति में अनुप्रास के साथ किसी अन्य अलंकार का प्रयोग होता है तो अलंकार मतलब अनुप्रास है आपका, उसी में किसी अन्य अलंकार का भी समावेश है तो क्या हो जाएगा? तो जो अनुप्रास अलंकार है वो क्या हो जाता है? गौड़ हो जाता है। गौड़ का मतलब सेकेंडरी हो जाता है, द्वितीयक हो जाता है, फिर वो प्राथमिक नहीं रहता। मतलब फिर जो दूसरा वाला हो रहा होगा वो प्राथमिक हो जाएगा। समझ रहे हो बात को? तो ये फिर गौड़ हो जाएगा। ठीक? अच्छा। देखो, अब यहाँ तक हो गया ना, यहाँ तक किसी को कुछ पूछना हो तो बता देना। मुदित महीपति मंदिर आए, है ना? सेवक सचिव सुमंत बुलाए तो ये सब इसमें क्या हो गया? अनुप्रास अलंकार। आगे चलें। जहाँ किसी यमक अलंकार की परिभाषा, जहाँ किसी एक शब्द की एक से अधिक बार आवृत्ति हो या भिन्न भिन्न अर्थों में होती है आवृत्ति तो वहाँ यमक अलंकार होता है। ठीक, जहाँ किसी एक शब्द की आवृत्ति भिन्न भिन्न अर्थों में हो मतलब अगर वो दो बार आ रहा है तो दो बार उसके अर्थ बदल जाएँ, तीन बार आ रहा है तो तीन बार उसके अर्थ बदल जाएँ, ठीक। तो यहाँ पर क्या होता है? यमक अलंकार होता है। इसमें अभिधा शब्द शक्ति होती है, देखो ये समझ लो, इसमें अभिधा शब्द शक्ति होती है। बेटा देखो शब्द शक्तियाँ तीन होती हैं, यहाँ समझ लो, शब्द शक्तियाँ, शब्द शक्तियाँ कितनी होती हैं? तीन। एक देखो अभिधा, एक होती है लक्षणा और एक होती है व्यंजना। अभिधा में क्या होता है कि हम उसके मुख्यार्थ को ग्रहण करते हैं, मुख्य अर्थ को ग्रहण करते हैं, ठीक। लक्षणा में क्या होता है, हम उसके लक्ष्यार्थ को ग्रहण करते हैं। लक्ष्यार्थ मतलब क्या, जैसे हम कहेंगे कुछ, मतलब जैसे ये हुआ, जैसे गंगा गंगायाम घोषा, संस्कृत में तो अब क्या होगा कि गंगा में घोष लोगों की बस्तियाँ हैं, ठीक? तो गंगा में तो नहीं होगा ना? गंगा में कैसे हो जाएँगी? गंगा तो बह रही है अविरल, निरंतर। गंगा में तो नहीं होगा। मतलब क्या हुआ होगा? गंगा के अगल बगल कहीं होंगे घर, है ना? लेकिन कहे तो गंगा में जाएँगे। अगर हम मुख्यार्थ की बात कर रहे होते, अभिधा की बात कर रहे होते तो अभिधा का अर्थ क्या निकल रहा था? गंगा में। तो मतलब गंगा में, गंगा के जल में तो गंगा में तो ऐसा कुछ नहीं है ना कि गंगा में घर बनाए जाते हैं। गंगा के अगल बगल, लेकिन कहे वो क्या जाते हैं गंगा में। तो अब कहने का मतलब कि यहाँ पर अभिधा ना होके लक्षणा वहाँ पर हो गई। जहाँ हम सीधा सीधा मुख्य अर्थ का ग्रहण कर लें, वहाँ क्या है? वहाँ पर अभिधा है, ठीक? और व्यंजना क्या होती है? व्यंजना सबसे अच्छी ये है कि जहाँ पर कहा कुछ जाए, अर्थ कोई दूसरा अलग हो। जैसे कहने का मतलब अभिधा हम लक्षणा और व्यंजना, व्यंग्यार्थ को निरूपित करती है और व्यंग्यार्थ में ये होता है कि जैसे हम मुख्यार्थ का जो है, मुख्य अर्थ और लक्ष्य अर्थ ये दोनों को छोड़ के कोई एक तीसरा अन्य अर्थ निकले तो वो हमारा व्यंग्यार्थ होता है। ठीक? जैसे जैसे मान लो किसी ने कह दिया कि तुम्हें वहाँ नहीं जाना, ठीक? अब वो तुम वहाँ चले गए, एक बार चले गए, दो बार चले गए, अब तुम उसके पास गए, वो तुमसे गुस्सा हो गया तो वो तुमसे क्या कहेगा? यहाँ क्यों रुके हो जाओ? क्या बोलेगा? यहाँ का रुके हो जाओ, है ना? अब उसने तो बोला कि क्यों रुके हो जाओ, उसका अगर तुम मुख्यार्थ पे काम कर दिए, मान लो किसी की, अच्छा मान लो ए, नाम तुमने बिमल बताया था ना, बिमल, मान लो बिमल है, ठीक? अब बिमल का कोई फ्रेंड बन गया, ठीक? और बिमल की वो फ्रेंड कौन है? कोई लड़की है, मान लिया, मान लो, मान लेते हैं, ठीक? कोई लड़की फ्रेंड है, फीमेल। अब भैया बिमल ने क्या किया कि विमल ने अपनी फ्रेंड से तो बात कर ही रहे थे, है ना? अब इस, इन्होंने किसी दूसरे से बात करी एक दिन, इस फ्रेंड ने क्या बोला कि हमारे पास अब फोन क्यों किए हो, तुम वहीं करो। अगर ये मुख्यार्थ पे काम करें तो क्या करेंगे? इसने तो कह दिया कि तुम वहीं फोन करो, यहाँ क्या जरूरत है। कह देगा ना वो सामने वाला कि यहाँ क्यों कर रहे हो, वहीं करो। मुख्यार्थ, अगर मुख्यार्थ पे काम करोगे बेटा, अभिधा शब्द शक्ति पे काम करोगे तो फेल हो जाओगे। क्यों? कह दोगे उसी ने तो सर कहा था कि जो है उनसे बात करो, तो हमने उनको कट करके वहाँ कर दिया, तो वो मुख्यार्थ गलत हुआ। वहाँ पर एक तीसरा अर्थ निकालना था, क्या? उसने अगर कहा है कि जाओ वहीं करो जाके, तो नहीं, उसका अर्थ ये है कि अब वहाँ ना करना कभी, उसका अर्थ क्या है कि अब वहाँ ना करना, यहाँ व्यंग्यार्थ है, समझ रहे हो? बोले कि जाओ वहीं करो जाके, तो क्या होगा कि अरे हम बिल्कुल नहीं करेंगे, है ना। तो विमल ने क्या कहा, विमल समझ गया कि भैया हमें वहाँ बिल्कुल बात नहीं करनी, कट करो यहाँ पर, है ना। ये हो गया व्यंग्यार्थ। उदाहरण दे के इसलिए समझा दिए कि जो है ये व्यंग्यार्थ, लक्ष्यार्थ और ये सब समझ में आ जाए, है ना। अच्छा देखो नेक्स्ट चलते हैं हम लोग। तो यहाँ पर अभिधा शब्द शक्ति, यहाँ पर मुख्यार्थ, यहाँ पर लक्ष्यार्थ और व्यंग्यार्थ नहीं आएगा, यहाँ मुख्यार्थ का ही ग्रहण किया जाएगा। तो देखो जैसे कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिकाए या खाए बौराए जर, नर बोल दो या जग बोल दो या पाए बौराए। तो कनक का एक अर्थ है, हाँ एक का अर्थ है धतूरा और एक का है सोना, सोना मतलब वो गोल्ड वाला। अब देखो यहाँ पर कह दिया कि जो कनक है वो कनक ते सौगुनी, जो धतूरा जो सोना है वो धतूरे से कैसा है, रेट में बहुत ज्यादा होता है ना। तो कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिक है, और वो मादकता में उससे सौ गुना ज्यादा होता है, और इन सब में मादकता अधिक होती है। कैसे? या खाए बौराए जग, अगर धतूरा कोई खा ले तो बौरा जाएगा, है ना। धतूरा अगर कोई खा ले तो बौरा जाएगा, और अगर उसको पा के कोई बौरा जाएगा, पता चला एक किलो सोना पा गए, अब पता चला समझ में नहीं आ रहा कि साला इसको रखें कहाँ, है ना। तो जिसके पास अथाह संपत्ति, अकूत संपत्ति, अकूत धन वो पा गया तो भी वो बौरा जाएगा, तो भी उसको कुछ समझ में नहीं आएगा। तो यहाँ पर कवि का ये प्रयोजन है, यहाँ पर उसने बहुत अच्छे तरीके से आ, फेमस किया इसको, यमक अलंकार को। और एक चीज और बता दे, हिंदी में भाई साहब अगर ये नहीं पढ़ा किसी ने उदाहरण, इतना हिट उदाहरण है, इतना हिट है कि नाइन्थ हाई स्कूल से लेके भाई साहब हमेशा आजीवन ये याद रहता है। मतलब एक तरीके से ये समझो कुछ भी ना कोई पढ़े वो कनक कनक ते सौ गुनी बिल्कुल समझ जाएगा, मतलब कैसा है, बिल्कुल रटा हुआ है जुबान में, है ना। आगे चलते हैं, आगे चलें, देखो लिखा है कर का मन का डारी दे, मन का मन का फेर। तो मन का यहाँ पर दो शब्द आए, देखो दो बार आवृत्ति हुई मन का की, कर का मन का डारी दे, मन का मन का फेर। तो कहते हैं जो हाथ वाली जो माला है ना मन का, उसको आप त्याग दो, तो सब मन के मन का मेल है, है ना, उसी का फेर है। तो यहाँ पर मन का शब्द दो बार आ गया, ठीक, एक बार मन का वो माला के लिए और एक मन के लिए, है ना, मन का। काली घटा का घमंड घटा, देखो एक घटा यहाँ ये आया, एक घटा ये आया, एक घटा मतलब क्या हो गई, काली घटा छाई है, मतलब जो घटा है, जो बादलों का वो है झुंड, वो एक, वो एक तो वो घटा हो गई, और एक घटा का मतलब डिक्रीज हो गया, है ना, घट गया। तो जो काली घटा थी उसका घमंड घटा, काली घटा का घमंड घटा, है ना। तो यहाँ पर आपका अनु, उपमा, अनु, सॉरी अनुप्रास अलंकार है, ठीक।
आगे देखो बेटा, समझ में आ रहा है ना? तुझ पर बारों उर्वशी सुन राधिके सुजान। हाँ देखो कितना बढ़िया उदाहरण दिया है। तुझ पर बारों उर्वशी उर्वशी सुन राधिके सुजान, तू मोहन के उर्वशी वह उर्वशी समान। उर्वशी यहां पर दो बार आया ना, एक तो उर्वशी ये भी लिखा है, कह रहे हैं कि देखो यहां पर ये लिखा है उर्वशी शब्द, देखो एक बार उर्वशी, एक ये बार उर्वशी, एक ये बार उर्वशी, तीन बार प्रयुक्त हुआ है ना। हाँ, तो कह रहे हैं सुन राधिके सुजान, हे राधिका सुनो, क्या तुझ पर बारों उर्वशी, तुझ पर क्या हम वार करते हैं? एक वो जो उर्वशी है ना, एक उर्वशी जो, हाँ उर्वशी जो वो क्या होती थी, उर्वशी क्या बोलते थे, मेनका, रंभा, उर्वशी, देवलोक में रहने वाली है ना। तो उर्वशी का क्या हुआ कि तुझ पर हम वो उर्वशी को हम क्या करें, वार दें, मतलब न्यौछावर कर दें, है ना। क्या? क्योंकि तुम मोहन उस बांसुरी के लिए कहा जा रहा है, क्यों? या उन्हीं के लिए अगर उर्वशी राधा के लिए भी बोल दिया गया तो क्या बोल दिया गया कि तुम जो है दूसरे उर्वशी का अर्थ यहां पर हो गया हृदय में बसने वाली प्रेमिका, क्योंकि तुम कैसे हो, सिंपल सा अर्थ ऐसे समझो, कह रहे हैं हे राधिका सुनो, कोई एक है, कोई कवि है या जो भी है, उसने क्या बोला, सुन राधिके सुजान, हे राधिका प्यारी हमारी बात सुनो, या हे राधिका रानी हमारी बात सुनो, क्या तुझ पर बारों उर्वशी, तुझ पर हम उर्वशी को भी न्यौछावर कर दें, आप पर उर्वशी को भी न्यौछावर कर दें। तो एक उर्वशी का अर्थ क्या हो गया, उर्वशी, ठीक, अप्सरा हो गई। दूसरा, तू मोहन के उर्वशी, क्योंकि तुम मोहन के कहां पे बसती हो, उर मतलब हृदय में, तो हृदय में बसने वाली उसको भी उर्वशी बोला गया। दो क्लियर हो गए ना अर्थ। इसके बाद वह उर्वशी समान, और दूसरा उर्वशी क्या, उर्वशी समान। तुम कैसे, जैसे हृदय में बसने वाली प्रेमिका और हृदय अर्थात गले को सुशोभित होने वाली फूलों की माला, उर्वशी जो फूलों की माला है उसके समान, है ना, क्योंकि तुम हमेशा जो है भगवान कृष्ण के पास रहती हो। तो तीनों अर्थ इसके हो गए। एक क्या हो गया, उर्वशी अप्सरा के लिए आ गया, दूसरा उर्वशी किसके लिए आ गया, जो हाँ हृदय को धारण करने वाली, हृदय में धारण रहने वाली, और तीसरा हो गया फूलों की माला। तो यहाँ पर तीन अर्थ तीन बार प्रयुक्त हुआ है, तीनों बार उसके अर्थ अलग अलग है। देखो नेक्स्ट देख लेते हैं।
देखो, यहाँ पर श्लेष का शाब्दिक अर्थ है चिपका हुआ, जहाँ कोई शब्द एक ही बार प्रयुक्त हो, परंतु उसका अर्थ एक से अधिक निकलता हो। समझ रहे हो? शब्द एक ही हो, शब्द एक ही बार प्रयोग हुआ हो, लेकिन अर्थ उसके कई बार निकल रहे हो, अर्थ कई निकल रहे हो। जैसे देखो, चरण धरत चिंता करत चितवन चारों ओर, सुबरन को खोजत फिरत, कभी कभी व्यभिचारी चोर। अब देखो, कह रहे हैं, देखो अब ऐसे ज़्यादा दिख जाएगा, ठीक? दिखा ऐसे? हाँ ये सही रहा, पहले ध्यान क्यों नहीं दिलाया तुम लोगों ने? ठीक, अब देखो, कह रहे हैं क्या, कवि ने क्या बढ़िया उदाहरण प्रस्तुत किया, देखो, चरण धरत चिंता करत चितवन चारों ओर, मतलब पैर रखते हुए ना, चरण धरत चिंता करत, चिंता कर रहा है पैर रखते हुए, ठीक, और चित चितवत चारों ओर, और चारों ओर क्या कर रहा है, निहार रहा है, देख रहा है। सुवर्ण को खोजत फिरत, किसको खोजने के लिए? सुवर्ण को। एक तो सुवर्ण का अर्थ सुवर्ण ही निकल रहा है, सोने को खोजता हुआ कौन? कवि व्यभिचारी चोर। तो देखो सुवर्ण शब्द के एक से अधिक अर्थ निकल रहे हैं। कवि के संदर्भ में सुवर्ण का अर्थ होगा सुवर्ण, अर्थात कविता के लिए सुंदर भावमय शब्द जो कवि खोजेगा, तो कवि भाई साहब चुपचाप चारों ओर देखते हुए क्या खोजेगा? अच्छे सुवर्ण। देखो ऐसे समझो, कवि ये सु, सुवर्ण, तो सुवर्ण का मतलब हुआ सुवर्ण, सुवर्ण मतलब अच्छे वर्ण, अच्छे वर्णों का कलेक्शन वो बनाएगा तब तो वो अपनी कविता कामिनी को रच पाएगा, है ना। तो कवि के लिए क्या हो जाएगा? सुवर्ण। सुवर्ण मतलब अच्छे वर्ण, अच्छे वर्ण, अच्छे शब्द, है ना। व्यभिचारी के लिए क्या हो जाएगा? व्यभिचारी के लिए हो जाएगा सुबरन। सुबरन का अर्थ होगा सुंदर रूप रंग वाली नवयुवती। अब जो व्यभिचारी है, है ना, व्यभिचारी मतलब समझ गए ना, हाँ, तो क्या होगा, उसने तो भाई साहब जहाँ नवयुवती देखी तो व्यभिचारी का काम क्या है, वो नवयुवती को देख लिया अपना, उसमें आ, रम गया। तो व्यभिचारी के लिए क्या यहाँ पर सुवर्ण का अर्थ हो जाएगा? तो व्यभिचारी उसको खोजेगा, किसको? व्यभिचारी को यार किताबों से और क्या लेना देना, है ना। अभी चोर के लिए आ जाएगा तो चोर के लिए सुवर्ण आ जाएगा, वो सोने को खोजेगा।
भाई जो चोर है, वो चरण धरत चिंता करत चितवन चारों ओर, सुवर्ण को खोजत फिरत। अब चोर तो चोर क्या कैसे? चोर तो अपने उसको पास किताब तुम्हारी रखी हो तो उसमें कौन सा वर्ण लिखा है, बहुत अच्छा उससे मतलब है नहीं है। कोई नवयुवती लेटी है, उससे मतलब है नहीं है, उसका मेन टारगेट है भाई साहब सोना। मतलब कौन सा वाला सोना? एक अभी एक अभी वो देखी तुमने, एक न्यूज़ चल रही थी कोई, हमने शायद उसमें देखा था, गूगल पे ही तो उसमें चोर गया चोरी करने। अभी गर्मी की बात है, मस्त एसी चल रही थी तो गया सोना चुराने या पैसा धन दौलत जो भी है, चुराने गया भाई साहब, एसी चल रही थी बिल्कुल चिल्ड, फुलाने सिक्सटीन पे, सोलह पे तो मस्त वहीं सोचा कि एक दो घंटे आराम कर लें। आराम करने लगा, उसकी आँख लग गई, सो गया। अब सो गया तो फिर सुबह पकड़ा गया, है ना? तो कहने का मतलब वो वो सोने के प्रति कितना देखो, उस वाले सोने के प्रति कितना वो था, है ना? तो ऐसे जो चोर है, उस चोर के लिए इस सुवर्ण का अर्थ ना तो अच्छा अच्छे वर्ण होंगे, ना अच्छी नवयुवती होगी कोई, और ना उस, उसके लिए सिर्फ़ सोना सोना मतलब स्वर्ण। तो देखो शब्दों का हेर फेर है है ना? शब्दों के हेर फेर से आपका तो यहाँ पर बेटा सुवर्ण यहाँ शब्द जो है, ये सबके लिए अलग अलग आया है। कवि के लिए अच्छे वर्ण, व्यभिचारी के लिए एक नवयुवती और चोर के लिए स्वर्ण। ठीक, बात समझ में आई? आगे चले। देखो, आगे लिखा है, मेरी भव बाधा हरो, राधा नागरी सोई, जातन की झाई पर श्याम हरित दुति होए। तो यहाँ पर भी देखो बताया गया, मेरी भवबाधा हरो, राधा नागरी सोए, जातन की झाई पर श्याम हरित दुति होए। तो यहाँ पर भी आपका श्लेष अलंकार है, श्याम हरित दुति होए, एक से अधिक अर्थ निकलते हैं, ठीक? श्याम हरित दुति होए, यहाँ जो श्याम और हरित शब्द आया, इनके द्वित्व हो जाए, द्वितीय होए तो यहाँ पर दोनों के अर्थ भी अलग अलग हो जाएँगे और इनका जो है दो दो, एक बार प्रयोग एक ही बार हुआ, ठीक? आगे चलते हैं। मंगन के देख पट देत बार बार है। तो मंगन के देखी, मंगन के देखी पट देत बार बार है। अब देखो, मंगन मतलब समझ गए? मंगन मतलब क्या हुआ? मंगन के देखी, मंगन मतलब मांगने वाले। मांगने वालों को देखते वो क्या कर देते हैं? पट देत बार बार हैं। एक पट का मतलब होता है वस्त्र और एक पट का मतलब किमाड़। तो पट देत बार बार है है ना? एक है व्यक्ति जो बार बार किमाड़ बंद कर देता है, अर्थ दो निकल सकते हैं। मंगन को देख पट देत बार बार है, पट देत बार बार है मतलब बिल्कुल किमाड़ा बंद कर देते हैं एकदम, वो पट देना हो गया, है ना? और एक क्या है, वो वस्त्र बार बार दे रहा है, पट देत बार बार है, जितने भी मंगन दिखे, मंगनलाल, उनको सबको क्या दे रहा है, सब वस्त्र दे रहा है। तो वस्त्र, कपड़ा, वसन, ये सब यहाँ पर हो जाएगा, ठीक।
मधुबन की छाती को देखो, सूखी कितनी इसकी कलियाँ, ठीक? तो कलियाँ शब्द के दो अर्थ हैं। अच्छा आगे चलते हैं। आगे चलें बेटा? अब पहचान लोगे कि नहीं पहचान लोगे, बताओ। देखो अच्छा अर्थालंकार देख लो। अर्थालंकार के दो निम्न भेद हैं। नंबर एक क्या हो गया? उपमा। उपमा में क्या होता है? समानता, मिलना जुलना, समान रूप दिखाया जाए। कालिदास, उपमा के लिए कालिदास को सबसे हिट माना गया। उपमा कालिदास से भारवे अर्थ गौरवम, है ना? दंडिना पदलालित्यम आगे संति त्रयो गुणा। तो होगा क्या कि अगर उपमा के लिए उपमा सम्राट कोई माना जाता है तो वो कौन है? कालिदास। उपमा कालिदास तो कालिदास की उपमा फ़ेमस है। इसमें क्या करते हैं कि भैया उपमा में दो चीज़ें होती हैं, उपमा उपमेय और उपमान। तो जहाँ पर समानता दिखाई जाए, जैसे देखो सीता का मुख चंद्रमा के समान सुंदर है। अब सीता का मुख चंद्रमा तो नहीं हो सकता ना? भाई चंद्रमा यार एक निर्जीव वस्तु है, चंद्रमा में लोग गए, अब वैसा तो सीता का मुख वैसा चट्टान जैसा तो नहीं होगा, है? चंद्रमा के नाक थोड़ी ना होगी, अगर वैसे हम लौकिक जगत की बात देखें तो। तो अब होगा क्या कि चंद्रमा जैसा नहीं होगा, लेकिन चंद्रमा से तुलना की गई कि वो शीतलता देता है, देखते ही उसको आनंद की अनुभूति होती है। ऐसे सीता जी का मुख है, भगवान राम ने उनको जैसे देखा आनंद की अनुभूति हो गई, है ना? पहली नज़र में पहला प्यार हो गया, है ना? हुआ कि नहीं हुआ? पहली नज़र में पहला प्यार हुआ था उनको, जानते हो कैसे? जब धनुष भंग के पहले की बात है है ना? फुलवाई लीला किसी ने देखी है? जब वो फुलवाई वहाँ पर जाते हैं, है ना? तो राम देख लेते हैं, लक्ष्मण लक्ष्मण को कोई मतलब ही नहीं होता, है ना? तो वो देख लेते हैं कि वो फूल तोड़ने आती हैं, तो फ़र्स्ट साइट लव, बिल्कुल पहली बार में देखा भाई साहब एकदम खो गए जाके। फिर वो गए वहाँ पर और चंद्रमा को रात में निहार रहे हैं कि ये यार इसकी क्षमता, हाँ बोले देखो चंद्रमा उसकी जान जानकी की क्षमता करना चाहता है, तुम इसकी क्षमता कैसे कर पाओगे, है ना? तुम्हारे तो इतने दाग हैं, तुम्हारे तुम हर रोज घटते बढ़ते हो, है ना? और वो निश्चल है, वो बिल्कुल प्योर है सारी चीज़ें, तो वो अपने अपने ढंग से अपना उसका वर्णन करते हैं। तो भगवान राम भी जो है उनका भी वहाँ पर वो वर्णन उतना हुआ है, ठीक। अब देखो, जहाँ किसी व्यक्ति या वस्तु की तुलना दूसरे व्यक्ति या वस्तु से की जाती है, यहाँ सीता का मुख एक हो गया और चंद्रमा दूसरी चीज हो गई, तो एक की तुलना किसी दूसरे से कर रहे होते हैं, वहाँ पर क्या होता है? उपमा अलंकार होता है। वहाँ पर बेटा कौन सा अलंकार होता है? उपमा अलंकार होता है। अब यहाँ पर चार चीजें आ जाएँगी, उपमेय, उपमान, साधारण धर्म, वाचक शब्द। उपमेय, उपमान, देखो चार इसके अंग होते हैं, ये समझ लो, बहुत समझने वाली चीज है। उपमेय में क्या होता है? जिसका वर्णन किया जाता है। जैसे हमने यहाँ पर कहा सीता का मुख चंद्रमा के समान है, चंद्रमा के समान सुंदर है। तो बेटा देखो, यहाँ पर किसका वर्णन किया जा रहा है? किसका वर्णन कर रहे हैं? सीता के मुख का वर्णन कर रहे हैं। कर रहे हैं ना? किसका वर्णन कर रहे हैं? सीता हाँ सीता के मुख का वर्णन कर रहे हैं। अब देखो तो जिस, जिसकी तुलना की जाती है, जिसकी तुलना की जाए और जिससे की जाए वो क्या हो जाएगा? तो वो उपमेय, वो क्या हो जाएगा? उपमान हो जाएगा। जिसकी तुलना की जाए, जिसके बारे में बताया जाए, वो उपमेय कहलाएगा। और जिसकी तुलना जिससे तुलना करें, जैसे हम कहते हैं कि जो है, इनका मुख बिल्कुल, मान लो कोई सामने बैठा है, ठीक? हम कह दें इनका मुख बिल्कुल आ, किसके जैसा है? अपने यहाँ जो मुख्यमंत्री हैं बाबा योगी आदित्यनाथ जैसा है, मान लो इनके लिए बोल दें, कोई भी हो एक्स वाई जेड, तो इनके मुख की तुलना कर रहे हैं, तो ये क्या हो गए? उपमेय हो गए। बाबा का हो ही गए? बाबा उपमान हो गए। बाबा क्या हो गए? बाबा उपमान हो गए, है ना? कहीं कहीं बाबा भगवान हो जाते हैं, यहाँ बाबा क्या हो गए? उपमान हो गए। तो ऐसे याद रखना, बाबा भगवान हो जाते थे तो बाबा उपमान याद रखना, याद रहेगा ना? बाबा भगवान, बाबा उपमान। कैसे? जिसकी तुलना की जाए वो उपमेय। तो यहाँ सीता के मुख की तुलना की जा रही है तो भैया यहाँ उपमेय हो गया। जिससे तुलना की जाए, चंद्रमा के मुख, चंद्रमा से की जा रही है तो चंद्रमा बेटा क्या हो गया? चंद्रमा आपका उपमान हो गया। यहाँ तक बात समझ में आई? देखो, सीता का मुख जिसकी तुलना, तो ये हो गया उपमेय। ये क्या हो गया? ये हो गया उपमेय। चंद्रमा से की जा रही है तो देखो जिससे की जाए वो हमारा क्या कहलाएगा? उपमान। ठीक, साधारण धर्म में क्या आ जाएगा? समान रूप से पाया जाने वाला दोष या गुण ही साधारण धर्म कहलाता है, जो समान रूप से पाया जाए। जैसे कोई कह दे कि ये कंस के जैसा क्रूर है, तो ये हो गया उपमेय। कंस हो गए उपमान, अब उनके जैसा क्रूर है, क्रूर हो गया क्या? साधारण धर्म हो गया। और सुंदर है कोई तो ये साधारण धर्म हो गया। क्योंकि किस धर्म में समानता बताई जा रही है? सुंदरता में कि क्रूरता में, है ना, कि भलाई में, कि ईमानदारी में, तो ये हो गया। और वाचक शब्द में क्या हो जाएगा? जैसे सा, सी, से, सम, सदृश, समान, तो यहाँ देखो समान शब्द आया है, ये क्या हो जाएँगे?
वाचक शब्द। बताओ, ये चार चीज़ें भूलोगे कभी? उपमेय जिसकी तुलना की जाए, उपमान जिससे की जाए, साधारण धर्म में जो दोनों की क्वालिटी जो चीज़ बताई जाए, है ना, जिस क्वालिटी को डिफाइन किया जाए तो वो आपके साधारण धर्म हो जाएगा। और वाचक शब्द क्या हो जाएँगे? जिनका जो भी समान हो गया, सम हो गया, सदृश हो गया, तो ये सब आपके वाचक शब्द आ जाएँगे। कोई समस्या यहाँ तक? बताओ। अगर समस्या हो तो अभी पूछ सकते हो। तो उपमेय बेटा उप, ये वाला अलंकार हो गया, आगे चलते हैं, आगे चलें हम लोग। देखो जैसे और उदाहरण देख लो, मुख बाल रवि सम लाल होकर ज्वाला सा बोधित हुआ। अब देखो मुख बाल रवि सम लाल होकर ज्वाला सा बोधित हुआ, है ना। अब यहाँ पर मुख बाल रवि सम, तो यहाँ देखो रवि के समान लाल होकर ज्वाला सा बोधित हुआ, है ना। तो यहाँ पर चेहरे की तुलना अर्जुन के जो लाल चेहरा है उसकी तुलना कवि ने प्रातःकालीन सूर्य और अग्नि की लपटों से की है। तो यहाँ पर दो चीजों से कर दी है तुलना, तो जिससे की है वो क्या कहलाएगा? उपमान कहलाएगा। तो यहाँ उपमान कौन कौन हो जाएगा? एक तो रवि हो जाएगा हो जाएगा और एक क्या हो जाएगा? ज्वाला। सा आपका क्या हो जाएगा? वाचक शब्द हो जाएगा, ठीक। और मुख बाल रवि सम लाल होकर, लाल हो गया एकदम, तो ये क्या हो जाएगा? साधारण धर्म हो जाएगा। उसी की तरह लाल हो गया। क्वालिटी क्या बता बताई जा रही है? उसी की तरह लाल हो गया। पीपर पात सरिस मंडोला, है ना, पीपल के पत्ते की तुलना मन से की गई है, चलो यहाँ पर भी हो जाएगा। देखो ये देखिए अरविंद से शिशुवृंद कैसे सो रहे हैं, है ना। तो अरविंद जैसे शिशु वृंद कैसे सो रहे हैं, तो अरविंद हो गया क्या? कमल, कमल के जैसे शिशु वृंद सो रहे हैं। तो यहाँ पर किसकी तुलना की गई है? शिशु वृंद की। किससे? कमल जैसे, कमल से। तो उपमान और उपमेय समझ गए ना, उपमेय कौन हो जाएगा? शिशुवृंद हो जाएँगे, उपमान कमल हो जाएगा, ठीक। से आपका क्या हो जाएगा? वाचक शब्द हो जाएगा। अच्छा आगे चले। रूपक अलंकार में क्या होता है? जहाँ अत्यंत समानता के कारण जो वही उपमेय और उपमान में हम लोग भेद कर देते थे ना, यहाँ पर उपमेय और उपमान में अभेद कर दिया जाए, कोई भेद ही न रह जाए। जहाँ उपमेय और उपमान में कोई भेद ही न रह जाए वहाँ रूपक अलंकार होता है। उदित उदयगिरि मंच पर रघुबर बाल पतंग, है ना। तो अब यहाँ पर रघुबर बाल पतंग उदित उदयगिरि मंच पर, तो यहाँ पर रघुबर बाल पतंग, तो यहाँ पर उनकी तुलना, यहाँ उपमेय और उपमान दोनों में अभेद कर दिया गया, कोई बता ही नहीं सकता क्या उपमान और कहाँ उपमेय, ठीक।
देखो, बिकसे संत सरोज सब हर्षे लोचन भ्रंग भ्रंग। तो इसमें बताया गया कि उदयाचल रूपी मंच पर श्री राम रूपी बाल सूर्य का ज्यों ही उदय हुआ, त्यों ही संत रूपी कमल दल विकसित हो गए और नेत्र रूपी भ्रमर हर्षित हो गए। इस दोहे में उपमेय पर उपमान का अभेद आरोप दिखाया गया है। उदयगिरि पर मंच का, रघुबर पर बाल पतंग का, संतों पर कमलों का और नेत्रों पर भंवरों का। तो नेत्र कैसे? भंवर जैसे, है ना, भ्रमर जैसे। संत कमल, रघुबर बाल पतंग, उदित उदयगिरि मंच। तो यहाँ पर अब भेद रहित हो गए। अब यहाँ पर तुलना नहीं कर रहे हैं कि जो वो मंच है, वो उदित, जो उदयगिरि मंच है, वो मंच जैसा है, ऐसा बिल्कुल नहीं, भेद ही कर दिया गया ठीक। जैसे देखो, चरण कमल बंदो हरिराई, मैया मैं तो चंद्र खिलौना ले हूँ। क्या कह रहे हैं कि मैया हम क्या लेंगे? चंद्र खिलौना लेंगे। तो चंद्र खिलौना लेंगे मतलब जो चंद्र खिलौना है, जो ऊपर चंद्रमा है, वही खिलौना लेंगे। तो यहाँ पर तुलना नहीं करी गई कि चंद्रमा रूपी खिलौना लेंगे, है ना? तो यहाँ दोनों में अभेद कर दिया गया। अब देखो उत्प्रेक्षा देख लो, जहाँ उपमेय में उपमान की कल्पना या संभावना बताई जाती है, सीधा सा फंडा याद रखो। उत्प्रेक्षा में क्या होगा? मन मानो मनो जन जानो जनो, ये शब्द आएँगे, है ना? मन मानो मनो जन जानो जनो, ये तीन, ये छह शब्द जहाँ आ रहे हैं वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होगा, ठीक। सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात, मनो नील मणि शैल पर आतप परो प्रभात। तो मनो नीलमणि, तो मनो आ गया ना, सीधा डाल दो उत्प्रेक्षा अलंकार पे, ठीक। यही लिखा भी है, है ना? अच्छा आगे देखो और एग्जाम्पल देख लो। चमचमात चंचल नयन बिच घूंघट पट छीन, मानव सुर सरिता विमल जल उछरत जुगमीन। वही लिखा है देखो, चमचमात चंचल नयन बिच घूंघट पट छीन, मानव सुर सरिता विमल। तो यहाँ देखो मानव शब्द आ गया, क्या आ गया? मानव। तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा? उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा। कहती हुई यूँ उत्तरा के नेत्र जल से भर गए, हिम के कणों से पूर्ण मानो हो गए पंकज नए। तो मानो यहाँ पर आ गया, तो तुम्हें पूरा देखना नहीं है, मन मानो मनो जन जानो जनो, देखो जहाँ देखे सीधा उत्प्रेक्षा लगाओ, निकल लो, है ना, निकल लो ना, मतलब ब्लैक कर दो उसको, गोला भर दो और बस कंप्लीट कर दो। समझ में आ गया? तो ये बेटा अलंकार तुम लोगों का हो गया आज से।
उस काल मारे क्रोध के तन कांपने उसका लगा मानो हवा के वेग से सोता हुआ, क्या है, सोता हुआ सागर जगा। उस काल मारे क्रोध के, जब वो एक कोई ऐसा समय है जिसमें बिल्कुल क्रोध के मारे क्या हो गया, तन कांपने उसका लगा। कभी कभी होता है ना, ज़्यादा कोई अग्रेसिव हो जाए, एकदम गुस्सा, एकदम तन कांपने लगा, है ना? और मानो हवा के ज़ोर से ऐसा लग रहा था, एकदम इतना क्रोधित हो गया कि बिल्कुल जैसे हवा का वेग चलता है ना, एकदम सोता हुआ सागर एकदम एकदम लहरा के एकदम क्या हो जाए, जग जाए। ऐसा वो एकदम क्रोधित होके क्या हुआ, उसका क्रोध से तन कांपने लगा, ठीक? मानवीकरण में क्या होता है, जहाँ पर निर्जीव पदार्थों पर मानवीय भावनाओं का मानवीकरण होता है, वहाँ मानवीकरण अलंकार होता है, ठीक? ये पाश्चात्य अपना भारतीय अलंकार नहीं है, पाश्चात्य है, ठीक? मानवीकरण। ऊषा सुनहले तीर बरसाती जय लक्ष्मी सी उदित हुई। पंक्ति में ऊषा की लाली को सुनहरे तीर बरसाती हुई। अब देखो ऊषा की लालिमा है, वो तीर तो नहीं बरसाती चल रही होगी, लेकिन ऐसा कर दिया गया तो मानवीकरण हो गया, जहाँ निर्जीव वस्तु की तुलना उससे कर दिया जाए, ठीक? जैसे कि मान लो कुछ भी बोल दिया जाए, जैसे देखो नदी तट से लौटती गंगा नहाकर सुवासित भीगी हवाएँ हैं। अब ये हवाएँ क्या कर रही हैं, नदी तट से जो गंगा जी से नहा के आ रही हैं, तो यार वो कोई महिला तो है नहीं कि पता चला हवा गई, डुबकी लगाई चली आई, है ना? तो यहाँ मानवीकरण कर दिया गया कि वो गंगा की वहाँ से नहा के आ रही हैं, ठीक? बात समझ में आई? तो ये मानवीकरण हो गए। मेघमय आसमान से उतर रही संध्या सुंदरी संध्या सुंदरी परी सी। तो मेघमय आसमान से जो कौन उतर रही है, संध्या उतर रही है, और कैसी है वो, सुंदरी परी सी। तो अब यहाँ पर संध्या, जो संध्या काल संध्या है, तो संध्या को क्या बताया गया है, एक सुंदर स्त्री के रूप में दिखाया गया है। तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा आपका, मानवीकरण अलंकार हो जाएगा। एक बार पढ़ना उसको, ऐसा दिखेगी किसी निर्जीव वस्तु, अब ऊषा हो गई, संध्या हो गई और हवा हो गई, ये सब निर्जीव चीजें हैं ना। तो अब इनकी तुलना कर दोगे कि जो है हवा आ रही है, हवा एकदम सज के आ रही है, समर के आ रही है, है ना, गंगा से नहा के आ रही है, तो यहाँ पर मानवीकरण हो जाएगा, ठीक? क्या हो जाएगा यहाँ पर, क्या हो जाएगा बोलो, मानवीकरण हो जाएगा, ठीक। अच्छा, तो हम लोग बेटा ये देख लिए अलंकार। आज की क्लास तो फिर यहीं तक रखी जाए, बोलो क्या कहते हो तुम लोग, है ना? आज की क्लास यहीं तक रखते हैं। देखो अलंकार हमने पूरे करवा दिए जितने तुम लोगों के उसमें एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं। बाकी संदेह, भ्रांतिमान, और ये देख लेना जहाँ संदेह हो किसी शब्द में, किसी वाक्य में संदेह की प्रतीति हो, वहां संदेह हो जाएगा। भ्रांतिमान में क्या होता है कि संदेह वसात कोई कार्य कर बैठना, संदेह हो जाए ये लकड़ी है, ए, मतलब ये सांप है, तो वहां संदेह हो रहा है, है ना। अब हम उसी को पकड़ के हिला दें, पकड़ के फेंक दें, तो ये कार्य कर बैठे, तो ये भ्रांतिमान यहाँ पर हो जाएगा। तो बेटा अलंकार आप लोगों के पूरे हो गए।
आज की क्लास इनफ है हमारी समझ से, मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग बने रहिए, चैनल से जुड़े रहिए, वीडियो देखते रहिए, वीडियो पूरा देखा करो जिससे आप लोगों को चीज़ें परफेक्ट मिल सकें, आप लोगों को जानकारी मिल सके, ठीक। और चलो, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, प्रसन्न रहिए।